Hello friends, good morning all of you. स्वागत है आपका फिर से the creative nursing academy के यूट्यूब चैनल पर। आज जो है हम Cardiovascular System जो है, वैसे आपको हार्ट का डायग्राम देख के पता चल गया होगा, लेकिन फिर भी बताता हूँ। आज हम Cardiovascular System पढ़ने जा रहे हैं। आज से कम से कम पाँच से सात वीडियोज़ मैं इसके अपलोड करूँगा एक एक करके, तो ये कंप्लीट हो जाएगा। पहले जो है हम इसकी एनाटॉमी पढ़ेंगे, anatomy of heart and CVS, then we will move to the anatomy and physiology, then we will move to the disease portion of this system. Videos जो है थोड़ी सी लंबी होनी, होने, हो, होने वाली है, तो बिल्कुल भी आप स्किप ना करें और पूरा वीडियो को देखें, जिससे कि आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आए। ये इजी सिस्टम इजी भी है, इजी तो क्या कह सकते हैं, बहुत सारे लोगों को कॉम्प्लिकेट करता लगता है, लेकिन इजी सिस्टम है एक तरह से। मैं पढ़ाऊँगा तो आपको इजी ही लगेगा, और जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये हमारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो, Cardiovascular System से एक ना एक क्वेश्चन तो आता ही आता है, एक या दो चार पाँच क्वेश्चन भी आ सकते हैं अगर AIIMS जैसा एग्ज़ाम हो तो। तो इसमें हम सारे क्वेश्चंस कवर करेंगे और सारा थ्योरेटिकली पढ़ेंगे, अभी तो क्वेश्चंस भी बाद में सॉल्व करेंगे, लेकिन बहुत अच्छे से पढ़ेंगे दोस्तों, और वीडियो पूरा देखें आप। चलिए शुरू करते हैं। So here we are with our Cardiovascular System and line one by one आपको सब पढ़ाया जाएगा। Circulating system include lymphatic system and cardiovascular system. जो सर्कुलेटरी सिस्टम है उसके अंदर दो पार्ट आते हैं, एक लिम्फेटिक आता है और दूसरा आता है cardiovascular system. Human being having close blood system. Human being के अंदर कौन सा ब्लड सिस्टम है? Close blood system. क्लोज का मतलब जो है ब्लड वेन्स में बहता है। Okay, cardiovascular include centrally heart, peripherally blood vessels. जो है पेरिफेरी क्या है, पेरिफेरी में क्या है, ब्लड वेसल्स है। सेंट्रली क्या है, हार्ट स्थित है हमारा प्यारा दिल। और circulatory system responsible for transporting absorbable nutrients and gases to the cell and removal of metabolic waste from cell. ठीक है, जो भी मेटाबॉलिक वेस्ट है उनको बाहर निकालने के लिए सर्कुलेटरी सिस्टम रिस्पॉन्सिबल है। न्यूट्रिएंट्स को पहुंचाने के लिए अलग-अलग जगह वो भी रिस्पॉन्सिबल है। और फीटस जो होता है उसके अंदर पहले एंडोकार्डियल ट्यूब बनती है, फिर इस तरह से का ट्यूबुलर हार्ट बनता है, फिर ये इस तरह से बनता है ट्रंकस आर्टेरियोसस और बल्बल कार्डियस, प्रिमिटिव वेंट्रिकल और प्रिमिटिव एट्रिया और साइनस, इस तरह का हार्ट होता है। Heart is first physiological organ of our body. First, first physiological organ क्या है अपनी बॉडी का? हार्ट है। अगर हार्ट की इंट्रोडक्शन की बात करें तो heart is a hollow muscular organ. ये एक मसल से बना हुआ होलो यानी कि खाली ऑर्गन है। इस तरह का चार डब्बे में बना देंगे हम। ये है हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल, ये है हमारा राइट वेंट्रिकल और ये है हमारा लेफ्ट एट्रियम, ये है हमारा राइट एट्रियम। आगे इसका स्ट्रक्चर भी आएगा, तो ये तो मैं आपके बेसिक के लिए बता रहा हूँ।
ये तो एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए आपको है कि टेंडन जो है बोन से बोन मिलती है, टेंडन बनता है। ये मैंने मस्कुलोस्केलेटल के अंदर बता दिया है आपको दोस्तों। अगर आपने इस वीडियो नहीं देखा अब तक तो आप जाके देखें। और aponeurosis muscle to muscle, okay. आगे बढ़ते हैं। हार्ट का वेट कितना होता है? 310 ग्राम मेल के अंदर और लगभग 270 ग्राम फीमेल के अंदर होता है, और 250 ग्राम भी मान सकते हैं। अलग अलग बुक्स में अलग अलग दिया हुआ है, तो ऐसा कोई पूछेगा नहीं एग्जाम में, लेकिन आपके नॉलेज के लिए है। तो मेल का हार्ट बड़ा होता है, मेल का दिल बड़ा होता है और फीमेल का दिल छोटा होता है, ठीक है। तो इस बात को भी आप समझ लें। और फिजियोलॉजी एनाटॉमिकली की बात कर रहे हैं हम, वैसे दिल बड़ा और छोटा नहीं। वन थर्ड जो है राइट साइड में होता है, टू थर्ड लेफ्ट साइड में होता है, यानी कि लेफ्ट साइड का जो हार्ट है वो बड़ा होता है compare to right side. Start होता है second rib to second rib to fifth intercostal space, ठीक है। जो सेकंड रिब है हमारी वहाँ से स्टार्ट होता है और फिफ्थ, ये सेकंड रिब हो गई और ये फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस हो गया और ये हमारी सेकंड रिब हो गई। तो इतनी इसकी लेंथ होती है। और एथलीट हार्ट सिंड्रोम, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है कि क्या होता है एथलीट हार्ट सिंड्रोम। तो इसमें होता है कार्डियोमेगेली, ओके, यानी कि हार्ट का जो है बढ़ जाना, और लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी और लेफ्ट वेंट्रिकुलर का हाइपरट्रोफाइड हो जाना, और रेस्टिंग ब्रेडिकार्डिया यानी कि हार्ट रेट 60 से कम आना, that is resting bradycardia, normal at rest पे सिर्फ 60 से कम आना। ये होता है एथलीट्स के अंदर जो बहुत ज़्यादा एक्टिविटी करते हैं तो उनका हार्ट मसल बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाती है और आ, आसानी से काम करती है, तो उसको बोलते हैं एथलीट हार्ट सिंड्रोम। ये कोई एबनॉर्मल कंडीशन नहीं है, नॉर्मली है। और मोस्ट अबंडेंट टिश्यू कौन सा है? कनेक्टिव टिश्यू, ठीक है। Blood is also in connective tissue. और पेरिकार्डियल फ्लूइड जो है कितना होता है? पाँच से बीस एम एल होता है लगभग। चालीस M L acutely in pericardial, चालीस एम एल से ज़्यादा अगर हो गया तो हम उसको पेरिकार्डियल इफ्यूजन बोलेंगे, अगर ढाई सौ एम एल से भी ज़्यादा हो गया तो पेरिकार्डियल टेम्पोनेट कहेंगे। और अगर बात करें टेम्पोनेट की तो pressure of S V C and I V C is C V C, ठीक है, C V P central venous pressure, okay. Superior vena के बाद इंफीरियर वेना का प्रेशर क्या कहलाता है? सुपीरियर सेंट्रल वेनस प्रेशर। अगर साइन सिम्टम की बात करें कार्डियक टेम्पोनेट की, तो ये साथ साथ में ही चल रहा है, ठीक है, एनाटॉमी पढ़ रहे हैं, लेकिन जो बेसिक बेसिक चीज़ें हैं वो साथ साथ में बता रखी है आपको, बहुत अच्छा है ये आपके लिए। तो साइन सिम्टम्स क्या होंगे? वीनस रिटर्न जो है वो डिक्रीज हो जाएगा, पैराडॉक्सिकल पल्स देखने को मिल सकती है, बीपी कम हो जाएगा, कार्डियक आउटपुट कम हो जाएगा, टेकिपनिया होगा, टेकिकार्डिया भी होगा, टेकिपनिया भी होगा, और increase C V P central venous pressure जो है बढ़ जाएगा। और मैनेजमेंट क्या करेंगे हम? पेरिकार्डियोसेंटेसिस, यानी कि जो एक्स्ट्रा फ्लूइड है उसको बाहर निकालेंगे। अब बात करते हैं लेयर्स ऑफ हार्ट, यानी कि हार्ट किस तरह से लेयर्ड होता है। फर्स्ट होती है endocardium. Endocardium is the inner most layer of heart, हार्ट ब्लड बैरियर बनाती है, ठीक है, ब्लड को और हार्ट को बीच में एक तरह से कवर, कवरिंग होती है। और मायोकार्डियम जो है पंपिंग एक्शन ऑफ ब्लड, ये मसल की लेयर होती है, मायो मतलब मसल, और ये बहुत ही विड्थ मतलब उसकी जो बहुत ही थिकनेस बहुत ज़्यादा होती है, स्पेशली लेफ्ट वेंट्रिकल की। और epicardium this is the protective layer of heart, ये कौन सी लेयर? प्रोटेक्टिव लेयर, यानी कि हार्ट को प्रोटेक्ट करती है। उसके बाद देखते हैं मायोकार्डियल इज इनवॉलेंट्री लेयर, ये एक इनवॉलेंट्री लेयर है, स्ट्राइटेड मसल फाइबर होता है इसके अंदर, इंटरकलेटेड डिस्क भी इसके अंदर पाई जाती है। और प्रॉपर्टीज़ ऑफ कार्डियक मसल, क्या क्या प्रॉपर्टीज़ है कार्डियक मसल्स की, तो यहाँ देखते हैं ऑटोरिथमिक प्रॉपर्टीज, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है ऑटोरिथमिसिटी, यानी कि अपने आप के अंदर इसके अंदर रिदम होती है, जैसे S A node, S A node किसका पार्ट है, is a part of myocardium, that's why there is autorhythmicity. Heart के अंदर अपने आप की रिदम होती है, ठीक है। एक्साइट, एक्साइटेबिलिटी होती है, कंडक्टिविटी होती है। कंडक्टिविटी मतलब प्रोपेगेशन ऑफ इम्पल्स, यानी कि इम्पल्स को आगे ले जाने का काम भी मायोकार्डियम करती है। कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी, हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है तो मायोकार्डियम ही कॉन्ट्रैक्ट करती है मुख्य रूप से। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, एक्टोडर्म स्मूथ मसल की बनी हुई होती है। पेरिकार्डियम की बात करें तो इसमें दो लेयर हैं, outer fibrous layer and inner serous layer. Fibrous layer जो एक तरह से हार्ट को एक फिक्स, अ, शेप में रखती है और उसको बढ़ने नहीं देती, और जो इनर लेयर है वो पेराइटल और विसरल दो तरह की होती है, पेराइटल विसरल, ठीक है। हार्ट क्या है, हार्ट की बात करते हैं। Heart is a central organ of circulatory system, circulatory system का मुख्य ऑर्गन है। Responsible for pumping of blood, blood को पंप करने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, हार्ट रिस्पॉन्सिबल होता है। To the peripheral tissue to meet the metabolic need of body, peripheral tissue में ब्लड को पंप करता है, क्यों? क्योंकि मेटाबॉलिक नीड्स जो है बॉडी की पूरी करने के लिए। अब बात करते हैं एम्ब्रायोजेनेसिस ऑफ हार्ट। हार्ट जो है कैसे डेवलप होता है देखते हैं। मिजोडर्म से, मिजोडर्म में bone, muscle, notochord, heart, gonads, ठीक है, ये सब मिजोडर्म से डेवलप होते हैं। और heart is also part of mesoderm. Ectoderm से retina, lens, spleen, nervous system, skin and appendages और लोअर जीआईटी। एंडोडर्म की बात करें तो respiratory system, GIT, upper GIT, okay. और heart is the first physiological organ of body, ये भी हमने पहले देख लिया। फंक्शनल, फंक्शनिंग जो सबसे पहले स्टार्ट होती है वो किसकी होती है, हार्ट की होती है। और आगे बढ़ते हैं दोस्तों, first heart beat appear at, पहली हार्ट बीट कब आती है, तो वो आती है 21 से 24 दिन के अंदर फिटल लाइफ के अंदर। Heart beat listen by electronic transducer, कब हम इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसड्यूसर से हार्ट रेट सुन सकते हैं, तो वो हमारा जवाब जाएगा 8 से 10 वीक में। Heart beat listen by fetoscope, fetoscope से 20 वीक में जो, अ, सुन सकते हैं। हार्ट के जो है 4 चैम्बर कब बन जाते हैं, 35 डेज में, यानी कि 5 वीक में, सिंपल है तो।
अब बात करते हैं मेसोडर्म की। ओके, मेसोडर्म से दो एंडोकार्डियल ट्यूब बनती है ट्वेंटी डेज तक। वो tube fuse and form tubular heart, ठीक, ट्यूबुलर हार्ट फॉर्म करते हैं जैसे कि हमने पिछले पीछे पेज पर डायग्राम में देखा। और tubular heart divided into truncus arteriosus, bulbus cardiac, primitive ventricle, primitive atrium and sinus venosus. ये भी मैंने आपको बताया उस डायग्राम के अंदर। उसके बाद ये फोर चैम्बर हार्ट का बन जाता है थर्टी फाइव डेज पे या फिर पाँच week of intrauterine life. Foetus heart having three bypass channel. जो फीटल हार्ट होता है उसके अंदर तीन बाईपास चैनल होते हैं। फर्स्ट होता है foramen ovale, okay, between right and left atrium. ये क्या करता है, राइट और लेफ्ट एट्रियम को बाईपास करता है, बाईपास लंग्स को बाईपास करता है, लेकिन कहाँ होता है ये, राइट और लेफ्ट एट्रियम के बीच में होता है। ओके, उसके बाद बात करें डक्टस आर्टेरियोसस की, between pulmonary artery and descending aorta. ये पल्मोनरी आर्टरी और डिसेंडिंग एओर्टा के बीच में होता है कौन, डक्टस आर्टेरियोसस। फिर डक्टस वेनोसस की बात करें तो ये अम्बिलिकल वेन और इंफीरियर वेना केवा के बीच में होता है। Foetus having mix blood supply, foetus को जो है एकदम प्योर ब्लड नहीं मिलता है, मिक्स ब्लड सप्लाई मिलती है। During fetal life first pure blood supply to liver, सबसे पहले प्योर ब्लड कहाँ सप्लाई होता है, लीवर में होता है। During fetal life placenta is the gas exchange site. Gas exchange किससे होता है, प्लेसेंटा करती है। और during fetus life lung mix with the impure blood whereas adult lungs mix blood, ठीक है, यानी कि फीटल लाइफ के दौरान लंग्स क्या करते हैं, इम्प्योर ब्लड को मिक्स करते हैं, whereas in adult lungs mix blood, ठीक है। लंग्स में जो है एडल्ट के अंदर तो प्योर ब्लड वो होता है, प्योर होता है ब्लड, और इसके अंदर इम्प्योर ब्लड फ्लो करता है। अ, और एडल्ट हार्ट की बात करें तो it is the hollow muscular organ resemble to close fist, ठीक है। ये मुट्ठी अगर आप बंद कर लेंगे तो ऐसी बंद मुट्ठी के जैसा आप अपनी मुट्ठी बंद करके देख सकते हैं, ऐसी बंद मुट्ठी जैसा रिजेंबल होगा कौन सा, एडल्ट हार्ट। और it receives blood from inferior vena cava and superior vena cava and coronary sinus and pulmonary vein. इन सबसे ब्लड क्या करता है, रिसीव करता है। Transport to the lungs by pulmonary artery and to the body through aorta. Pulmonary artery के थ्रू लंग्स में भेजता है और बॉडी में भेजता है एओर्टा के through. Aorta is the largest artery of the body. Position of heart की अगर बात करें तो ये थोरेसिक कैविटी में होता है, दो लंग्स के बीच में होता है, मीडियास्टिनम में होता है, ठीक है। It lies little more left than the right, ठीक है। अगर हम इसको स्टर्नम इस तरह से माने, ये स्टर्नम है, तो ये इस तरह से यहाँ सिचुएटेड होता है, ठीक है। ये हार्ट हो गया हमारा, तो ये लेफ्ट साइड हो गई, तो लेफ्ट साइड में ज़्यादा होता है बजाय के राइट के, थोड़ा राइट में भी होता है लेकिन लेफ्ट में इसका मोर पार्ट होता है।
और मतलब कि two third left and one third right. The apex of heart lies in the fifth intercostal space और थोरेसिक एट वर्टिब्रा, ठीक है। अगर वर्टिब्रा पूछे तो टी एट और इंटरकोस्टल स्पेस पूछे तो fifth intercostal space, fifth I C S, okay. तो यहाँ पर सिचुएटेड होता है heart, apex of heart. Apex का मतलब क्या है, जैसे ये हार्ट है तो यहाँ पे जो इसका ये जो कोनी, कोनिकल पार्ट है, ठीक है, इस तरह से हार्ट माने अपन ट्रायंगल में, तो ये जो आगे वाला हिस्सा है इसको बोलते हैं एपेक्स ऑफ हार्ट, जहाँ पे हम, अ, जो हार्ट बीट फील करते हैं, अपिकल हार्ट, अपिकल, ठीक है, अपिकल हार्ट बीट, अपिकल नाम क्यों है, क्योंकि अपेक्स ऑफ हार्ट पे हम उसको, अ, पाल्पेट कर रहे हैं, तो that's why it is called apical heart beat. Okay, so move to the next, the base of heart lies in at second ribs और फिफ्थ वर्टिब्री, ठीक है। बेस ऑफ जो हार्ट होता है वो कहाँ पर होता है, सेकेंड रिब और फिफ्थ वर्टिब्री के बीच में होता है। मेजरमेंट की अगर बात करें तो बारह इंटू नौ इंटू छः, ठीक है, इस तरह से होता है। और बारह इसकी लंबाई, नौ इसकी चौड़ाई और सिक्स इंच इसकी डेप्थ कह सकते हैं हम, मोटाई। ओके, मैंने वेट की बात कर ही ली है कि वज़न जो है मेल का हार्ट का ज़्यादा होता है, ठीक है, मेल का हार्ट बड़ा होता है, फीमेल का हार्ट छोटा होता है, ठीक है, it's just for fun, okay, don't take it seriously. Male have large body proportional area and due to sexual hormone, ठीक है, टेस्टोस्टेरोन के कारण भी हार्ट बड़ा होता है और जो बॉडी प्रोपोर्शनल एरिया है वो भी ज़्यादा होता है, ठीक है, इसलिए हार्ट बड़ा होता है, ठीक है, कारण भी बता दिया है यहाँ पे, बाकी और उसका जो, जो आप समझ रहे हैं उससे कोई ताल्लुक नहीं है। In athletes heart there are three cardinal change in heart, ये हमने बात कर ली है पहले भी। कार्डियोमेगाली होती है, लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी होती है और रेस्टिंग ब्रेडिकार्डिया होता है जो कि नॉर्मल कंडीशन है, ओके। लेकिन हम मशीन भले ज़रूर दिखा सकते हैं कि एबनॉर्मल है, क्योंकि हार्ट रेट कम आएगी तो वो बोलेगा ब्रेडिकार्डिया है, हार्ट बंद हो रहा है, लेकिन बंद नहीं हो रहा है। जो बहुत बड़े एथलीट होते हैं जैसे कि मैराथन रनर या फिर बहुत बड़े एथलीट्स, ठीक है, उनका हार्ट जो है ऐसा ही होता है। फिर वो प्रैक्टिस की वजह से होता है, रेगुलर प्रैक्टिस, एक दो दिन दौड़ने से नहीं होता। और कवरिंग ऑफ हार्ट की बात करें तो पेरिकार्डियम, ठीक है, अब एक एक करके हम कवरिंग ऑफ हार्ट में जा रहे हैं, खोल रहे हैं कवर्स को। तो पेरी मतलब अराउंड, कार्डियम मतलब हार्ट, ऐसी कवरिंग जो बाहर है हार्ट के, that is we are calling is pericardium. And I am reading it, heart is encircle by double layer which prevent the heart from over distension and provide protection from any outer fibrous layer and inner serous layer, ठीक है। यानी कि ये क्या करता है, एनसर्कल होता है हार्ट, यानी कि हार्ट जुड़ा हुआ होता है दो लेयर से, जो प्रिवेंट करती है हार्ट को ओवर डिस्टेंस होने से। यानी कि हार्ट का साइज ये है तो वैसा नहीं कि ऐसे ऐसे बढ़ जाएगा, ठीक है, जैसे किसी का पेट बढ़ता है वैसे ये हार्ट नहीं है, जो हार्ट अलग है चीज़ से, वैसे नहीं बढ़ेगा। तो ओवर डिस्टेंशन से बता, बचाता है कौन, ये जो बाहर की लेयर है वो उसको ओवर डिस्टेंशन से बचाती है, provide protection from outer fibrous layer and inner serous layer, ठीक है, प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करता है।
Okay, there is outer fibrous layer, inner serous layer, pericardium, parietal pericardium and visceral pericardium. There is two we have already discussed in the previous part. Between parietal and visceral pericardium there is a potential space known as pericardial space. ये जो होता है पेरिकार्डियल स्पेस होता है, वहाँ पे पेरिकार्डियल फ्लूइड भरा रहता है, ठीक है, स्मॉल अमाउंट ऑफ फ्लूइड जो उसको पेरिकार्डियल फ्लूइड कहते हैं। अमाउंट जो होता है इसका पाँच से लगा करके बीस एम एल तक हो सकता है। It prevent friction between two layers and shock absorber. ये क्या करता है, फ्रिक्शन यानी कि जो घर्षण, रगड़, रगड़ नहीं होने देता दो लेयर्स के बीच में, और उन पे उनके अंदर जो शॉक एब्जॉर्बिंग का भी काम करता है। एकदम से कोई शॉक लगेगा तो वहाँ पे जो है वो उसको एब्जॉर्ब कर लेगा और हार्ट तक वो जो है उसका शॉक नहीं, नहीं जाएगा। Note it occupy acutely increase between forty to fifty M L. मैंने बात पहले बात कर ली है, चालीस से पचास एम एल होता है, बढ़ता है तो पेरिकार्डियल इन्फ्यूजन है, और ढाई सौ से दो सौ से ढाई सौ एम एल अगर बढ़ जाता है तो कार्डियक टेम्पोनेड हम उसको कह सकते हैं दोस्तों। Cardiac tamponade decrease chamber size, जो इसके अंदर क्या होगा, चैम्बर की साइज डिक्रीज हो जाएगी। क्यों क्यों होगी मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि हार्ट ये है, हमने पहले डिस्कस किया कि हार्ट जो है ऐसी लेयर से कवर होता है कि जिससे बढ़ नहीं सकता। हार्ट ऐसा है, ऐसा नहीं कि ऐसा हो जाएगा, ऐसा कभी नहीं होगा, ठीक है। तो हार्ट ऐसा है तो ऐसा ही रहेगा। अब उसको बाहर बढ़ने के लिए जगह नहीं मिल रही तो कहाँ बढ़ेगा, अंदर की तरफ बढ़ेगा। और अंदर की तरफ क्या है, ये हार्ट है, इसके चार चैम्बर है। तो अगर ये हार्ट यहाँ से बढ़ रहा है, मान लो ये बढ़ रहा है, ये बढ़ रहा है, अंदर की तरफ बढ़ रहा है, तो चैम्बर के अंदर जो खाली जगह है वो क्या होगी, कम होगी डेफिनेटली, तो इसलिए ऐसा कहा जाएगा। वीनस रिटर्न भी कम हो जाएगा और सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। ये सिम्टम्स हमने पहले देख लिए हैं दोस्तों, बार बार हम इसको डिस्कस करने से कोई वो नहीं है, फिर भी बता देता हूँ। सी भी बढ़ेगा, जुगुलर वीनस डिस्टेंशन होगा, बीपी कम होगा, कार्डियक आउटपुट भी कम होगा, पैराडॉक्सिकल पल्स देखने को मिलेगा, यानी कि वीक पल्स होगी एस्पिरेशन के दौरान। मैनेजमेंट क्या करेंगे ये भी हमने देख लिया, पेरिकार्डियोसेंटेसिस यानी कि वहाँ के फ्लूइड को निकालना इज कॉल्ड पेरिकार्डियोसेंटेसिस। ओके, अब बात करते हैं लेयर्स ऑफ हार्ट की। किसकी? लेयर्स ऑफ हार्ट, यानी कि हार्ट के कितने लेयर्स होती है। Heart is made of three layers. Heart के अंदर तीन लेयर होती है, tissue from outer to inner, ठीक है। सबसे पहले एपिकार्डियम, फिर मायोकार्डियम, फिर एंडोकार्डियम। सबसे पहले बात करते हैं एपी की। Epi is the outermost layer of heart, provide protection of heart from injury, ठीक है, इंजरी से बचाता है। आप ये समझ लीजिए पेरिकार्डियम एक आउटर फाइब्रस लेयर है, ठीक है, वो सिर्फ बाहर हार्ट से बढ़ने को रोक रहा है। यहाँ पे लेयर की बात करेंगे तो तीन लेयर आएगी, एपिकार्डियम, मायोकार्डियम और एंडोकार्डियम, ठीक है। उसके बाद मायोकार्डियम की अगर बात करें तो ये मिडिल लेयर है, responsible for pumping action of heart, यानी कि हार्ट अगर पंप कर रहा है तो किसकी बदौलत कर रहा है, मायोकार्डियम की बदौलत। और made up by cardiac muscle tissue, किसके द्वारा बना हुआ है ये, कार्डियक मसल टिश्यू से बना हुआ है। और स्ट्राइटेड फाइबर होते हैं, इनवॉलेंट्री है, हैविंग इंटरकलेटेड डिस्क, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सिस्टम है, आईसीडी, ठीक है, इंटरकलेटेड डिस्क, ठीक है। तो ये जैसे हार्ट के ये मसल फाइबर्स हैं तो इसके अंदर ऐसे जुड़ा हुआ होता है आपस में, ठीक है। आपने देखा होगा स्ट्रक्चर, तो इस तरह से हार्ट की मसल आपस में जुड़ी होती है। ये स्पेशली हार्ट की मसल का एक साइन है, इसलिए मैं आपको अलग से बता रहा हूँ। उसके बाद In whole, impulse in whole, और ये क्या करती है, इम्पल्स को पहुंचाने में हेल्प करती है। अब बात करें एंडोकार्डियम की, तो इनर मोस्ट लेयर है, एपिथेलियल टिश्यू से बनी हुई होती है और it forms chamber of heart. Chamber of heart कौन बनाता है? Endocardium. It separates the blood from myocardium. Myocardium के पास ब्लड जाने से बचाता है कौन? एंडोकार्डियम ही बचाता है। अब बात करते हैं इंटीरियर स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट की। हार्ट के अंदरूनी स्ट्रक्चर, इसके अंदर हम बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। Valve of heart, chamber of heart, heart sound की बात करेंगे, हार्ट कार्डियक साइकिल की बात करेंगे, कुछ टर्मिनोलॉजी, कंडक्शन सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है और ब्लड सप्लाई ऑफ हार्ट, ये सभी चीज़ें पढ़ेंगे। सबसे पहले शुरुआत करते हैं ब्लड सप्लाई ऑफ हार्ट से। Heart is supplied by branch of coronary artery, ठीक है, कोरोनरी आर्टरी की ब्रांच से सप्लाइड होता है heart, which arise from ascending aorta. कहाँ से उसकी शुरुआत होती है? असेंडिंग एओर्टा से। Heart receives maximum blood supply during cardiac diastole. जब कार्डियक रिलैक्स होता है, डायस्टोल होता है, तब मैक्सिमम ब्लड सप्लाई इसके अंदर आ जाती है। उसके बाद बात करें तो ये हार्ट है, लेफ्ट वेंट्रिकल, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा, एओर्टा से असेंडिंग एओर्टा, ओके, फिर right coronary artery, left coronary artery, दो चीज़ें हैं यहाँ पर। तो राइट कोरोनरी आर्टरी जो है वो कहाँ कहाँ सप्लाई करती है? पहले राइट कोरोनरी आर्टरी की बात करते हैं। वो राइट एट्रियम को, राइट वेंट्रिकल को, एसए नोड को, एवी नोड को, पोस्टीरियर सेप्टल वाल को और inferior, inferior portion of ventricle wall, ठीक है, इसको सप्लाई कर रही है राइट कोरोनरी आर्टरी, ये आपको ध्यान रखना है। फिर लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी की अगर बात करें तो इसमें होती है लाडा, ठीक है, शा-, राजस्थान में क्या होता है, जो लड़का शादी करता है उसको क्या बोलते हैं, लाड़ा बोलते हैं, ठीक है। तो इसका दूसरा नाम है विडो आर्टरी, ठीक है, मैं आपको बता रहा हूँ विडो आर्टरी मतलब ये लाडा जो है, ये लाडा सप्लाई करती है left anterior descending artery, LADA supply करती है anterior wall of left ventricle. Left ventricle is responsible for pumping action of heart. Mainly जो एओर्टा में ब्लड जा रहा है वो कौन ले जा रहा है, लेफ्ट वेंट्रिकल भेज रहा है एओर्टा के थ्रू, तो ये सप्लाई कर रही है एंटीरियर वॉल ऑफ वेंट्रिकल। तो अगर इसके अंदर कोई ब्लॉकेज हो जाएगा तो भाई साहब बताइए कि वो मरेगा कि नहीं मरेगा आदमी? बिल्कुल मरेगा। अगर वो मरेगा तो क्या होगा, ये लाडा जो है, लाडा क्या हो जाएगा, लाड़ा नहीं रहेगा उसका, लाड़ी का लाड़ा मर जाएगा अगर ऐसा हुआ तो, कि भगवान करे ऐसा ना हो। लेकिन अगर मायोकार्डियल इन्फार्क्शन हो गया किसके अंदर, लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी के अंदर, तो ये लाड़ा जो है विडो आर्टरी क्यों कहलाती है, क्योंकि ये विधवा करती है, विधवा करती है ये आर्टरी, बहुत ही ख़राब आर्टरी, ठीक है। तो, अ, इसके अंदर मोस्ट कॉमन ब्लॉकेज देखो यहाँ पर आ गया है, मोस्ट कॉमन ब्लॉकेज होता है इसके अंदर, and anterior wall of ventricle को सप्लाई करती है, anterior septal wall और अपेक्स ऑफ लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। Left ventricle is the most important part of our heart, mind it. And, uh, उसके बाद बात करें सर्कमफ्लेक्स आर्टरी की, तो ये लेफ्ट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम को और lateral wall of left ventricle को ये भी सप्लाई करती है। बट ज़्यादा, uh, जो है मायोकार्डियल इन्फेक्शन किसमें होता है, लाडा में होता है, ठीक है।
लाड़ी में नहीं, लाड़ा में होता है, ठीक है। अभी शादियाँ हो ही रही हैं सबकी, तो लाड़ी याद आ रही होगी आपको, लाड़ी को याद नहीं करना है, पढ़ना है तो लाड़ी भी मिल जाएगी। तो अब बात करें मायस्थीनिया ग्रेविस की, ये तो मायस्थीनिया ग्रेविस की ड्रग ऑफ चॉइस नियोस्टिग्माइन है, ब्रेस्ट कैंसर की टिमोक्सीफेन है और पेनक्रियाटिक कैंसर की जेम जेमिसेटाबिन है, ठीक है। ये तो एक्स्ट्रा नॉलेज हो गया आपका, हार्ट पे ही रहते हैं हम, एक्स्ट्रा नॉलेज की बात बाद में करेंगे। अप्रोक्स डेढ़ सौ से दो सौ M L blood is in heart in one minute, ठीक है। कितना? डेढ़ सौ से दो सौ एम एल ब्लड जो है हार्ट के अंदर एक मिनट के अंदर जो है ब्लड सप्लाई होती है। और नर्व सप्लाई ऑफ हार्ट, अब बात करते हैं नर्व सप्लाई ऑफ हार्ट की। Heart is supplied by autonomic nervous system, ठीक है। ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम की ब्रांच के द्वारा सप्लाइड होता है। सिंपैथेटिक में, सिंपैथेटिक सिस्टम और पैरासिम्पैथेटिक में आप समझ लीजिए कि आपके पीछे जो है क्या, आपके पीछे अगर आप जा रहे हैं कहीं गांव जा रहे हैं और वहाँ पर जो है आप बहुत खुश हैं, घर जा रहे हैं तो बिल्कुल आप रिलैक्स हैं, तो जब आप खुश हैं जा रहे हैं तो आपके अंदर क्या होगा, खुशी है, आराम से रिलैक्स हैं, पैदल पैदल जा रहे हैं, तो आपकी हार्ट रेट कम रहेगी, कार्डियक आउटपुट कम रहेगा, बीपी भी कम रहेगी, ठीक है। आपको जो है कोई दिक्कत नहीं होगी। ये है पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। लेकिन उधर से कोई भैंस चरा होता हुआ आ रहा था आदमी और उसकी भैंस जो है वो पागल भैंस है, वो भैंस जो है आपके पीछे पड़ गई है। अब पीछे पड़ गई है तो आप भाग रहे हैं, अब जैसे ही आप भागेंगे तो हार्ट रेट बढ़ेगी, क्या होगा, कार्डियक आउटपुट भी बढ़ेगा, ब्लड प्रेशर भी बढ़ेगा, आपकी आंखों की पुतलियाँ क्या हो जाएगी, चौड़ी हो जाएगी, ठीक है। तो मायोसिस भी वहाँ पर देखने को मिलेगा। और उसके बाद मायोसिस बोलते हैं, सॉरी उसको मायोसिस या माइड्रेसिस मुझे थोड़ा कन्फ्यूजन है, लेकिन आंखों की पुतलियाँ चौड़ी होना, ठीक है, pupil dilation, dilation of pupil, वो मैं आपको कंफर्म करके बता दूंगा क्या होता है उसका। लेकिन प्यूपिल जो है डायलेट होंगी और जो है ब्लड सप्लाई जो है, जो आपके हार्ट है वहाँ पे ब्लड सप्लाई ज़्यादा बढ़ जाएगी और जो दूसरे ऑर्गन है वहाँ पे ब्लड सप्लाई कम हो जाएगी। यहाँ पर जो है ब्लड सप्लाई जो दूसरे ऑर्गन है जैसे कि जीआई सिस्टम और इन सब में होगी, और हम डीप में कभी डिस्कस करेंगे, अभी के लिए अपना इतना ही काफ़ी है। भैंस पीछे पड़ जाएगी तो आपको याद रखना है, भैंस पीछे पड़ गई तो सिंपैथेटिक सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा, और अगर आप आराम से जा रहे हैं हंसते खेलते गाते कूदते तो पैरासिम्पैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक एक्टिवेट रहेगा, ठीक है। ब्रेडिकार्डिया की ड्रग ऑफ चॉइस है atropine sulphate, okay. Antidote of atropine है फिजियोस्टिग्माइन, और धतूरा का है फिजियोस्टिग्माइन, और रोड साइड पॉइजनिंग का भी फिजियोस्टिग्माइन ही है। अब बात करते हैं चैम्बर्स ऑफ हार्ट की, ठीक है। ये हमारा प्यारा हार्ट है और इसको जो है बहुत ही आ, किस तरह से इसको पढ़ा जाए, ठीक है। I found out the way. तो ये जो है ये है यहाँ पर एसए नोड है, ठीक है, राइट एट्रियम में। फिर यहाँ पे इंफीरियर वेना केवा, और superior vena cava S V C and I V C, ये राइट एट्रियम के अंदर आ रही है। ये कोरोनरी साइनस है यहाँ पर, कॉर्डी टेंडिनी पल्मोनरी आर्टरी यहाँ पर है, ठीक है। फिर पल्मोनरी वॉल है यहाँ पर ये। उसके बाद पुरकिंजे फाइबर्स, ऐसे कुछ पुरकिंजे फाइबर्स हैं। एरोटिक वॉल है जो लेफ्ट एट्रियम से एरोटा जा रही है, और टू पेपिलरी मसल्स हैं यहाँ पर, और ये बाइकस्पिड है, यहाँ पे दो कस्प है इसलिए बाइकस्पिड, यहाँ पे तीन कस्प है इसलिए ट्राइकस्पिड वॉल है, और फोरामेन ओवेल है यहाँ पर जो कि क्लोज हो जाएगा बाद में, और ये पल्मोनरी वॉल है, ठीक है। इस तरह के हार्ट के कुछ स्ट्रक्चर है, आपको समझ में आ गई होगी। चलिए बढ़ते हैं आगे। चैम्बर्स ऑफ हार्ट की बात करें दोस्तों, there are four chambers in heart. दो एट्रिया होते हैं और दो वेंट्रिकल होते हैं। Right atrium is right upper chamber of heart, okay, right upper chamber है हार्ट का। थिकनेस होती है इसकी two to three M M, और it receives venous return from inferior vena cava and superior vena cava और कोरोनरी आर्टरी। इन सबसे क्या रहता है, वीनस रिटर्न को कौन रिसीव करता है, राइट एट्रियम रिसीव करता है। उसके बाद बात करें तो between right atrium and right ventricle tricuspid valve, ठीक है। राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल में कौन सा होता है, ट्राइकस्पिड वॉल होता है, जिसका दूसरा नाम है राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल। एट्रियोवेंट्रिकुलर क्यों है, एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में है तो एट्रियोवेंट्रिकुलर हो गया। Three cup like structure is joined by cord like structure is known as chordae tendineae, ठीक है। कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर से जुड़ी होती है तीन कप लाइक स्ट्रक्चर, तो उसको बोलते हैं chordae tendineae. During fetal life there is a hole between right and left atrium known as foramen ovale, ठीक है। जो राइट एट्रियम है और लेफ्ट एट्रियम है, इसके बीच में एक होल होता है, उसको बोलते हैं foramen ovale. After crossing closing of foramen ovale it's remnant is close, यानी कि जो बाकी का हिस्सा रह जाता है वहाँ पे क्लोज हो गया वो, तो उसका जो हिस्सा रह गया है उसको हम बोलेंगे फोसा ओवेलिस। अब बात करते हैं राइट वेंट्रिकल की। राइट वेंट्रिकल क्या है, it is the right lower part of heart. Thickness है इसकी चार से पाँच M M. It receives deoxygenated blood from right atrium. Right atrium से ब्लड आ गया राइट वेंट्रिकल के अंदर थ्रू ट्राइकस्पिड वॉल, ठीक है। इसके बारे में हमने बात कर ही ली। और ये क्या करता है, इसको लंग्स में भेज देता है, किसके थ्रू, पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू। अगर ऐसा कोई पूछे कि कौन सी ऐसी आर्टरी है जिसके अंदर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बहता है, तो पल्मोनरी आर्टरी है। उसके बाद देखते हैं, from the wall of right ventricle there are three papillary muscle. Right ventricle की जो वॉल है वहाँ से तीन पेपिलरी मसल जो है वो ओरिजिनेट होती है and join chordae tendineae. Chordae tendineae को ज्वाइन करती है। Reasonable for opening and closing of valve, ठीक है, रिस्पॉन्सिबल फॉर, सॉरी, क्या करती है ये, किस लिए जिम्मेदार है, Closure and opening of valve के लिए। उसके बाद आगे देखते हैं लेफ्ट एट्रियम की बात करते हैं। लेफ्ट एट्रियम क्या करता है? अपर पार्ट ऑफ हार्ट, ठीक है, left upper part of heart है। थिकनेस है इसकी दो से तीन M M. It receives oxygenated blood from lungs through pulmonary vein. चार पल्मोनरी वेन से ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड को रिसीव करता है। ऐसा पूछे कि कौन सी ऐसी वेन है जो जिसके अंदर ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, तो आंसर जाएगा पल्मोनरी वेन। ऐसा क्वेश्चन नहीं आता है, लेकिन आपको पता होना चाहिए। Between left atrium and left ventricle bicuspid valve present that is known as mitral bishop valve, ठीक है। बाइकस्पिड वॉल्व प्रेजेंट होता है जो हमारा ये है, यहाँ पर है बाइकस्पिड वॉल्व, ठीक है, लेफ्ट साइड में, ठीक है। ये लेफ्ट एट्रियम है और ये लेफ्ट वेंट्रिकल है, इन दोनों के बीच में कौन सा है? बाइकस्पिड वॉल्व, जिसको मिट्रल वॉल्व भी बोलते हैं। Mostly affected in rheumatic heart disease. Rheumatic heart disease में ये वॉल्व प्रभावित होता है। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चैम्बर ऑफ हार्ट की, दैट इज लेफ्ट वेंट्रिकल। और left lower part of heart it form apex of heart. ये क्या करता है? अपेक्स ऑफ हार्ट को फॉर्म करता है। थिकनेस है इसकी बारह से पंद्रह एम एम और left ventricle is three times more thicken thickest than right ventricle. जो है लेफ्ट वेंट्रिकल क्या होता है? तीन गुना ज़्यादा थिक होता है राइट वेंट्रिकल की बजाय। Right ventricle one is to three, okay, लगभग यहाँ पे nine M M, nine to twelve M M होता है इसके साइज। और two papillary muscle originate from wall of the ventricles which join chordae tendineae, ठीक है। दो पेपिलरी मसल ओरिजिन होती है जो कॉर्डी टेंडिनी को ज्वाइन करती है। कॉर्डी टेंडिनी क्या है? फाइब्रस टिश्यू का स्ट्रक्चर है, provide stability to wall. Wall को क्या करता है? स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है, ठीक है। ये वॉल्स नहीं है, वाल्व है, ठीक है, वाल्व को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है। वाल्व ऑफ हार्ट, ठीक है। टोटल वॉल कितने हैं? चार वॉल है। Atrioventricular valve, right atrioventricular, left atrioventricular. Between right atrium and right ventricle उसको क्या बोल रहे हैं हम? Tricuspid. Between left atrium and left ventricle उसको मिट्रल बोल रहे हैं, बाइकस्पिड बोल रहे हैं। सेमिलुनार वॉल की बात करें, सेमिलुनार का मतलब अर्धचंद्राकार वाल्व। तो राइट वेंट्रिकल के अंदर जो है पल्मोनरी आर्टरी के जो वहाँ पे है वो है पल्मोनिक वॉल, और जो एओर्टा के वहाँ है वो है एओर्टिक वॉल, ठीक है, सिंपल सी बात है। उसके बाद during closure of atrioventricular valve, जब एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल क्लोजर होता है तो एस वन साउंड सुनाई देती है, ठीक है, जिसको बोलते हैं लब। और क्लोजिंग ऑफ सेमिलुनार वॉल से एस टू साउंड होती है, उसको बोलते हैं डब। तो लब डब लब डब जो आती है वो कैसे आती है? एस वन और एस टू बोलते हैं उनको, एट्रियोवेंट्रिकुलर क्लोजर से और सेमिलुनार के क्लोजर से। तो दोस्तों कंडक्टिव सिस्टम जो हार्ट है वो हम सेकंड पार्ट में पढ़ेंगे, ठीक है। अलग-अलग हमें बहुत सारे पार्ट पढ़ने पड़ेंगे, एक ही वीडियो में सारा नहीं पढ़ा सकता मैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a great day.